इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Valpo two hundred milligrams, eighty-seven milligrams tablet C R is a combination of two medicines used to treat epilepsy, a neurological disorder in which there are recurrent episodes of seizures or fits. यह मस्तिष्क की असामान्य एक्टिविटी को नियंत्रित करता है, तंत्रिकाओं को आराम देता है और इसलिए दौरे या फिट्स पड़ने से रोकता है। Valpo two hundred milligrams, eighty-seven milligrams tablet C R should be taken with food. आपका डॉक्टर आपके लिए सही खुराक का निर्णय लेगा। आपकी स्थिति स्थिर होने तक यह धीरे धीरे बढ़ सकता है। इस दवा को काम करने में कई हफ्ते लग सकते हैं, लेकिन लाभ पाने के लिए इसे नियमित रूप से लेना ज़रूरी है। अगर आपको ठीक महसूस हो तब भी जब तक आपका डॉक्टर ऐसा करने की सलाह न दे तब तक आप इसे लेना बंद न करें। आपको अधिक दौरे पड़ सकते हैं या आपके बाइपोलर विकार की स्थिति और भी खराब हो सकती है। The most common side effects of this medicine include nausea, vomiting, loss of appetite, swelling of gums, headache, sleepiness, tremor, hair loss and liver injury. अधिकांश साइड इफेक्ट ठीक हो जाते हैं, लेकिन अगर ये ठीक नहीं होते हैं या आपको इनसे परेशानी हो रही है तो अपने डॉक्टर को बताएं। इन प्रभावों को रोकने या कम करने के तरीके हो सकते हैं। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको किडनी या लिवर संबंधी समस्याएं, मेनिंजाइटिस या डिप्रेशन या आत्महत्या के विचार आते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। साथ ही अपने डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जिन्हें आप ले रहे हैं, क्योंकि कुछ दवाएं इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इससे प्रभावित हो सकती हैं, चाहे वे गर्भनिरोधक दवा ही क्यों न हो। If you are pregnant or breastfeeding, Valpo two hundred milligrams, eighty-seven milligrams tablet C R can be taken if it is clearly needed, but the dose may be adjusted. अगर इस दवा से आपको बेहोशी या चक्कर आता है तो आपको गाड़ी चलाने से या साइकिल की सवारी करने से बचना चाहिए। आप पर इस दवा का क्या हो रहा है इसकी जांच करने के लिए आपको अक्सर ब्लड टेस्ट की आवश्यकता हो सकती है। You should avoid alcohol while taking Valpo two hundred milligrams, eighty-seven milligrams tablet C R, as it may worsen certain side effects. इस दवा से वजन भी बढ़ सकता है, इसलिए स्वस्थ संतुलित आहार खाएं, उच्च कैलोरी वाले खाद्य पदार्थ खाने से बचें और नियमित रूप से व्यायाम करें। अगर आपके मूड या व्यवहार में कोई असामान्य बदलाव होता है, आप में नए या बिगड़ते जा रहे अवसाद या आत्मघाती विचार या व्यवहार के लक्षण दिखें तो अपने डॉक्टर को बताएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।